स्वागत है मेरे प्यारे भाइयों आपका अपने ही चैनल King Fantasy Tips में। इस वीडियो में आपको कवर करने वाला हूँ मेरे Melbourne renegades versus Sydney Thunder का बीबीएल का मैच नंबर फोर्टी। और ये जो मैच होने वाला है आठ जनवरी यानी कि आज दोपहर बारह बज के पैंतालीस मिनट पे इंडियन स्टैंडर्ड टाइम के हिसाब से मैच खेला जाएगा। वेन्यू रहने वाली है डॉकलैंड स्टेडियम मेलबर्न और लाइव स्ट्रीम आप इसको सोनी स्पोर्ट्स नेटवर्क पर देख सकते हैं। तो चलिए इसके बारे में हम फुल इन्फॉर्मेशन देंगे, आपको इसमें बताएंगे कि dream11 team जो, जो कौन से तीन प्लेयर्स इनको पिक करके हम लोग Grand league को ऑन कर सकते हैं और, और कौ-, कौन कौन सी गलतियां करते हैं और कौन कौन से मैं टॉप पिक्स की प्लेयर्स और यहाँ पे GL players, GL captain, risky choice, best captain के मैंने बात की है। तो बने रहिए अपने भाई की इस वीडियो में। और अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल को सब्सक्राइब करके भी बेल आइकन दबा देना ताकि हमसे जुड़ी हर अपडेट आपको मिलती रहे। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे देख ही सकते हो दोस्तों कि पिच रिपोर्ट, पिच रिपोर्ट की मैं बात करूँ तो the bounce will be even on the surface, the ball comes easily on the bat, क्योंकि ये बै-, जो बैट ये पिच है ये फ्लैट पिच है दोस्तों। अगर कोई अगर दिक्कत आ रही है तो ये आप कमेंट करके बता सकते हैं। ये फ्लैट पिच है और यहाँ पे बॉलर मतलब कि ज़्यादा अच्छे से बॉल नहीं फेंक पाते हैं, मतलब कि डेथ ओवर्स मतलब कि बहुत ही अच्छे बॉलिंग कर पाते हैं, बस वही, वही डेथ ओवर में रन कम जाते हैं। लेकिन जब तक मतलब कि जिस एक से अठारह ओवर तक इसमें रन्स एकदम फुल स्पीड में जाते हैं और वो क्योंकि ये पिच फ्लैट है और इस पिच पे बहुत ही अच्छे बैटिंग कर पाते हैं। और आप एक कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपने कभी Grand league जीता है या फिर नहीं, नीचे कमेंट में कर, करके ज़रूर बताना। तो ये इस पे जो एक सौ अस्सी है जो टोटल, अगर पहले बैटिंग करते हुए आपने बना दिया तो समझिए कि बेस्ट स्कोर आपके लिए होने वाला है। प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन की मैं बात करूँ तो Melbourne renegades की तरफ से Sam Harper, Aaron Finch, probable playing eleven ये, ये Melbourne renegades की तरफ से ये, ये खेलने वाले हैं और इतने नंबर पर खेलने वाले हैं। Sam Harper, Aaron Finch, Shaun Marsh. Sam Harper और एरन फिंच आएंगे ओपनिंग करने अपनी टीम Melbourne renegades के लिए। Nick Maddinson, Will Sutherland, Mackenzie Harvey, James Sommer, Mohammad Nabi और यहाँ से केन रिचार्डसन, जैक इवांस, जाहिर खान। यहाँ से मैं बता दूं कि बहुत ही अच्छा केन रिचार्डसन ने अभी तक बॉलिंग की है और उम्मीद है कि अच्छे करेंगे। पिछले मैच में एरन फिंच मतलब कि फेल फ्लॉप हो गए थे, लेकिन उम्मीद है कि इस बार चलेंगे। तो चलिए इसके बाद हम की प्लेयर्स टॉप पिक्स की मैं बात करूंगा, तो बने रहिए अपने भाई की इस वीडियो में। Sydney Thunder Matthew Gilkes, Alex Hales जो कि ओपनिंग करने आएंगे। मैथ्यू गाइक्स और एलेक्स हेल्स Sydney थंडर की तरफ से। Sydney थंडर की तरफ से बहुत ही अच्छी ओपनिंग इन्होंने अभी तक की है। बस एक पिछले दो मैचेज में इन, इन दोनों का जो पार्टनरशिप ओपनिंग का है वो फ्लॉप थोड़ा जा रहा था। जेसन संघा जो कि सबसे बढ़िया अगर किसी ने खेला है Sydney थंडर की तरफ से वो जेसन जंग संघा ने खेला है। यहाँ से Alex Rocks, Oliver Davies, Daniel Sams, Daniel Sams आते हैं और अपनी खतरनाक बैटिंग करके चल जाते हैं और इनका एक विकेट फिक्स रहता है हर मैच में, एक विकेट दो विकेट। ऐसे Ben Cutting, Nathan McAndrew, Chris Green जो कि कैप्टन है Sydney थंडर के, गुरिंदर संधू, मोहम्मद हसनान। मोहम्मद हसनान ने पिछले मैचेज में चार विकेट लिया था।
टॉप पिक्स की मैं बात करूँ तो Dream11 मैच की, तो यहाँ से बैटर्स में टॉप पिक्स होने वाले हैं, मतलब कि Melbourne Renegades versus Sydney Thunder के दोनों में से टॉप पिक्स बैटिंग में बात करूँ तो यहाँ से Shaun Marsh Shaun Marsh was the player of the match for super knock पिछले मैचेज में सत्तावन रन की क्या पारी खेली थी ब्रिस्बेन हीट के खिलाफ, और दो मैचेज में इन्होंने अभी तक इनका रन स्कोर हाई मतलब कि अठहत्तर रन है और इनका स्ट्राइक रेट डेढ़ सौ प्लस का स्ट्राइक रेट है दोस्तों। अभी तक अठहत्तर रन दो मैचेज में, सिर्फ दो मैचेज में इन्होंने स्कोर कर दिया है। और पिछले मैचेज में इनको मैंने कैप्टन पिक करवाया तो आप जाकर टेलीग्राम चैनल पे देख सकते हैं, भले ही वो टीम नहीं मिल पाया। तो जैसन संघा की मैं बात करूँ तो Jason Sangha played a huge role in the success of India Sydney Thunder in the tournament in six matches, in छः मैचेज में दो सौ तिहत्तर रन, वो भी सत्तर, इन्होंने सत्तर का एवरेज है दोस्तों, वो भी दो सौ तिहत्तर रन छः मैचेज में और तीन विकेट इन्होंने पिक भी किया है अपने बॉलिंग के मुकाबले। और इसने जेसन संघा ने Sydney थंडर को अभी तक बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस अपना जलवा दिखाया है और, और उम्मीद है कि वो करेंगे, बहुत ही अच्छे प्लेयर है और उनसे उम्मीद हमेशा रहती है। चलिए टॉप पिक्स ऑलराउंडर्स की मैं बात करूँ तो Nic Maddinson played his part so far in the BBL. Nick allrounder में सबसे अच्छा अगर निक मेडिनसन ने किया है Melbourne renegades की तरफ से, उन्होंने छः मैचेज में 118 रन टोटल स्कोर किए हैं। 118 रन से सोच रहे होंगे दोस्तों कि नहीं, ये 118 रन ये मैं कम है मतलब कि ऑलराउंडर के लिए, और पाँच विकेट इन्होंने पिक किए हैं दोस्तों, पाँच विकेट और 118 रन, आप समझ सकते हैं कितने अच्छे निक मेडिनसन ने बॉलिंग बैटिंग की है। डैनियल सैम्स की मैं बात करूँ तो इन्होंने अभी तक इम्प्रेसिव बैटिंग और बॉलिंग की है Sydney थंडर की तरफ से। नौ मैचेज में तेरह विकेट्स, तेरह विकेट्स नौ मैचेज में इन्होंने पिक किए हैं डैनियल सैम्स ने, और वो भी आठ छः का इकोनॉमी, मतलब कि इनका इकोनॉमी साढ़े आठ से साढ़े नौ के बीच में रहता है, क्योंकि ये थोड़ा थोड़ा विकेट टेकिंग डिलीवरी डालते हैं इसलिए थोड़ा सा चौके छक्के पड़ जाते हैं। यहाँ से उन्होंने चौंसठ रन बैट से स्कोर भी किए हैं, वो भी स्ट्राइक रेट होगा इनका डेढ़ सौ दो सौ पार। टॉप पिक्स बॉलर्स की मैं बात करूँ तो जाहिर खान जो कि इस अभी तक कुछ अच्छे करते नजर आ रहे हैं Melbourne renegades की तरफ से, उन्होंने how consider how in the run tournament has a grabbed ten wickets अभी तक उन्होंने पिक किए हैं, और भी सात सात मान लीजिए कि आठ के इकोनॉमी से उन्होंने पिक किए हैं। बेस्ट फिगर उनका तीन विकेट लेके चौबीस सेकेंड होने वाला है हुआ है। गुरिंदर संधू की मैं बात करूँ तो वो सिक्स्थ बॉलर बीबीएल के हिस्ट्री में है जिन्होंने एक हैट्रिक निकाला है, और उन्होंने हैट्रिक पर्थ स्कॉचर के सामने निकाला था, और उन्होंने छः विकेट्स अभी तक लिए हैं इस टूर्नामेंट में, और वो भी इन इकोनॉमी इनका सात साढ़े छः का है, तो इकोनॉमी इनका बहुत ही बढ़िया है। और ये गुरिंदर सिंधु बहुत ही बढ़िया बॉलिंग है, और इन्होंने एक बाई एक बाइक मतलब पर्थ स्कॉचर के सामने इन्होंने एक हैट्रिक भी निकाला है। टॉप पिक्स जब विकेट कीपर की मैं बात करूँ तो विकेट कीपर में first and last choice Matthew Gilkes होने वाले हैं, और इन्होंने इम्प्रेस किया है अपनी बैटिंग से बहुत ही लोगों को, और इम्प्रेस करते आ रहे हैं और अभी भी करेंगे और अच्छे परफॉर्मेंस कर रहे हैं और करेंगे।
Sydney thunder की तरफ से इन्होंने तीसरे नंबर पे सबसे ज़्यादा थर्ड हाईएस्ट मतलब कि रन स्कोरर है नौ मैचेज में दो सौ सत्तावन रन अपने बैट से स्कोर किए हैं दोस्तों। आप समझ सकते हो कि नौ मैचेज में दो सौ सत्तावन रन अभी तक इन्होंने कोई नहीं। चलिए हम यहाँ पे ये साफ साफ कर देगा कि हाँ कितने कितने किसको कितना पॉइंट्स मिला है Dream11 में। चलिए हम उसके बारे में बात करते हैं। शॉन मार्श का दो मैचेज में अठहत्तर रन खेल मारे हैं तो उसका एक सौ अट्ठाईस पॉइंट्स इनको मिला है। मतलब कि Dream11 में आप जाके देखिएगा तो यहाँ से 128 पॉइंट शो कर रहा होगा। निक मैडिसन का 118 रन बैट से स्कोर है, पाँच विकेट्स लिया है और तीन सौ तिरपन पॉइंट्स यहाँ पे आपको दिख रहा होगा और वहाँ पे भी दिख रहा होगा। दो सौ सत्तावन रन मैथ्यू गाइक्स ने ठोके हैं और 409 पॉइंट्स इनको मिला है, क्योंकि ये विकेट कीपर भी है, इनको कैच वॉच का भी पॉइंट्स मिल जाता है। जेसन संघा दो सौ तिहत्तर रन बैट से स्कोर किए हैं और तीन विकेट्स अपने बॉलिंग से लिया है और चार सौ अंठानवे पॉइंट्स इनको मिला है। एलेक्स हेल्स एक सौ छब्बीस रन दो सौ एक पॉइंट। यहाँ पे आपको साफ साफ तौर पर यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा कि टॉप टॉप की मैं बात करूँ तो ये तीन टॉप में चल रहे हैं, तीन सौ तिरपन, चार सौ नौ, चार सौ अंठानवे। तो चलिए हम कैप्टन रिस्की कैप्टनसी चॉइस की मैं बात करूँ तो पाँच इनिंग्स में एरोन फिंच ने एक सौ चौंसठ रन की पारी खेली है दोस्तों, और भले ही इनका एवरेज गड़बड़ा गया है, बत्तीस रन का एवरेज है, और इन पे आप रिस्क दो तीन टीम में आप इनको कैप्टन वाइस कैप्टन पिक करके इनको रिस्क ले सकते हैं और ये आपके फैंटेसी टीम के लिए बहुत ही अच्छे साबित हो सकते हैं। और आपको मोहम्मद नबी से बचना है। पिछले मैच में मोहम्मद नबी पे मैंने रिस्क लिया था, जो कि रिस्क के काम नहीं किया, और मोहम्मद नबी से आपके बच के चलना है और हमेशा बच के चलिए। अगर ग्यारह टीम से खेल रहे हैं तो एक टीम में इसको जगह दीजिए, वो भी सबसे गंदा जगह। नोट, अगर आपने अभी तक टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया तो इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप वहाँ से जाकर टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए हम Dream11 के ऐप पे चलते हैं। उससे पहले यहाँ पे यहाँ पे Disclaimer पढ़ सकते हैं। तो चलिए, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। तो चलिए हम Dream11 के ऐप पे चलते हैं। दोस्तों यहाँ पे Dream11 ऐप जो ओपन हो रहा है, बैलेंस चेक कर लेते हैं। अरे यार आज ये पूरा बैलेंस यूज करना है। चलिए हम यहाँ पे ओपन करते हैं मैच को, Sydney Thunder versus Melbourne Renegades का। यहाँ पे देख ही सकते हैं कि जो यहाँ पे विकेट कीपर सेक्शन में यहाँ पे मैं मैथ्यू गाइक्स और सैम बिलिंग्स को सैम बिलिंग्स को थोड़ा रिजर्व करके रख रहा हूँ क्योंकि मैं इनको पिक करूँगा, आगे मैं पिक करता हूँ। Jason Sangha, Shaun Marsh, Aaron Finch, मैं यहाँ से एक लेग सेल्स को पिक करके चलूँगा क्योंकि वो बहुत ही बढ़िया परफॉर्मर है। यहाँ से ये ये और यहाँ से Kane Richardson, S Mahmood, Zaid Khan. चलिए दोस्तों यहाँ से मैं इनको पिक कर लेता हूँ।
दोस्तों यहाँ से मेरे को केन रिचर्डसन या एस महमूद को पिक, पिक से हटाना पड़ गया और यहाँ से हसनैन जो कि पिछले मैचेज में खेले थे इस बार नहीं खेल रहे हैं, लेकिन यहाँ से मेरे को जी संधू को पिक करना होगा ताकि हम आगे किसी को भी पिक कर सके। लेकिन ऐसा कोई पॉइंट्स भी नहीं बचा कि मैंने, मैं पिक कर सकूँ। तो यहाँ से मैं ये फाइनल टीम नहीं, ये फाइनल टीम आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी। तो टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ से जाके ज्वाइन हो जाइए। तो मैं कैप्टन वाइस कैप्टन की मैं बात कर दूँ एस एल की, तो कैप्टन वाइस कैप्टन में आपको कैप्टन का जो चॉइस होने वाला है मेरे तरफ से शॉन मार्श या फिर इन दोनों में से आप इनको कैप्टन एस एल के लिए यूज कर सकते हैं और वाइस कैप्टन इनको रख सकते हैं। और क्या और कैप्टन वाइस कैप्टन जीएल की मैं बात करूँ तो जीएल के लिए ये होने वाले हैं, ये होने वाले हैं, ये होने वाले हैं और यहाँ से ये, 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 बस मैंने जिनको जिनको सर्किल किया है इनको कैप्टन वाइस कैप्टन यूज करना है। और अब ये आपको फाइनल टीम नहीं, फाइनल टीम टेलीग्राम चैनल पे मिलेगी जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। वहाँ से ten G L teams one S L teams आपको वहाँ पे टीम पोस्ट कर दी जाएगी। Ten G L teams one S L teams आपको वहाँ पे पोस्ट कर दी जाएगी और वो हंड्रेड परसेंट विनिंग टीम होगी। तो कैसा लगा मेरा ये वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताना और कोई भी दिक्कत हो तो आप मेरे व्हाट्सएप नंबर पे मैसेज कर सकते हैं। और, और कैसा लगा मेरा ये वीडियो ये कमेंट करके इसलिए बताइएगा ताकि अगर मेरे को मेरा जो ख़राब भी, अगर इसमें कुछ कमी भी मेरे में बोलने है या फिर कुछ समझाने में रह गई है तो इसके लिए भी आप कमेंट कर सकते हैं ताकि हम समझ सके कि हाँ हम में क्या गलती है, क्योंकि हर इंसान से गलती होता है। तो यहाँ से थोड़ा सा सीख लेते हुए ही चलना है क्योंकि हर आदमी हर गलती से कुछ ना कुछ लोग सीखते हैं। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही, तब तक के लिए लव you.